अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, 25। कीटनाशक लगातार खेतों में छिड़के जाते हैं, जहां से यह विभिन्न जलीय स्रोतों में चले जाते हैं, जहां उन्हें प्रत्येक पोषक स्तर पर उपस्थित जलीय पादप तथा मछलियां ग्रहण कर लेती हैं। ठीक, और प्रत्येक पोषक स्तर पर कीटनाशकों का प्रतिनिधित्व करने वाला सही प्रतिदर्श, मतलब सही पिरामिड यहाँ पे आपको बताना है। यहाँ पर पिरामिड के बारे में पूछा गया है और ये पिरामिड एक्वेटिक पिरामिड से रिलेटेड है। एक बार फिर थियरी को पढ़ लेते हैं कि कीटनाशक लगातार खेतों में छिड़के जा रहे हैं, तो पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड जो कि खेतों में यूज किए जाते हैं, वो पेस्टिसाइड खेतों से निकलकर जहां से ये विभिन्न जलीय स्रोत में चले जाते हैं, तो पेस्टिसाइड निकल के आ गए हैं जलाशयों में, नदियों में आ गए हैं, तालाबों में आ गए हैं, और जहां उन्हें प्रत्येक पोषक स्तर पर उपस्थित जलीय पादप और मछली ग्रहण कर लेती है। तो जब ये हमारे जल में आ जाएंगे तो जल के जल के अंदर जो वहां पर आपको दी गई है फूड चेन, उसमें ये प्रवेश कर जाते हैं। उसमें प्रवेश करने के पश्चात प्रत्येक पोषक स्तर पर कीटनाशकों के प्रतिनिधित्व करने वाला सही प्रतिदर्श हमको बताना है। तो देखिए किस प्रकार से ये होगा। पहला दिया हुआ है, सेकंड पहला ये आपको सीधा पिरामिड दिया गया है, थर्ड ये आपको बेल शेप है, और सेकंड इसको इसको आइडेंटिफाई करना मुश्किल है, और थर्ड यहाँ पे उल्टा पिरामिड दिया गया है। तो इसमें हम किस तरह से बताएंगे कि कीटनाशकों का प्रतिनिधित्व करने वाले सही प्रतिदर्श। इसमें देखिए, जब क्योंकि जो भी जलीय जलीय पिरामिड होते हैं अधिकतर ये उल्टे ही होते हैं, तो इसमें अगर हम बात करें सबसे कम कीटनाशक की जो मात्रा है वो कहाँ पे होगी, तो जो प्राइमरी लेवल पे होगा, प्राइमरी लेवल पे जो होगा उस पे कम कीटनाशक की मात्रा होगी। लेकिन जो टॉप लेवल पे होगा, जो भी ऑर्गेनिज्म टॉप लेवल पे होगा उस पे उन कीटनाशकों की, जैसे कि डीडीटी ले लो, तो उसकी मात्रा सबसे ज्यादा होगी। जितने टॉप पर ऑर्गेनिज्म होगा उसके अंदर सबसे ज्यादा यहाँ पर केमिकल्स कीटनाशकों की मात्रा होगी, तो इसीलिए हम यहाँ पर सेकंड लगाएंगे। ठीक, आगे चलते हैं। <clears throat> एक काल्पनिक समष्टि जिसमें 500 व्यष्टियां हैं, जिसमें आर की मात्रा, आर की वैल्यू दी गई है 0.5 पर फीमेल पर ईयर है, तो 4 वर्ष के बाद में समष्टि का आकार क्या होगा यदि वह चरघातांकी दर्शाती है ई बराबर 2.72। तो इस तरह के जब क्वेश्चन आ जाते हैं तो आपको दिया गया है, आप एनसीईआरटी में भी ये आप दिया गया है n बराबर N zero E R T, ये तो आपको बहुत अच्छे से पता है। अब इसमें n है तो ये n, इसको एन टी भी लिखते हैं ना हम, तो एन जीरो और एन टी, टी समय में क्या कितनी संख्या है और शुरुआत में कितनी संख्या है।
तो एक काल्पनिक समष्टि में जिसमें 500 व्यष्टियां हैं, मतलब एन जीरो की वैल्यू है यहाँ पे 500, और बताया है कि आर की वैल्यू, मतलब ये आर जो मैंने यहाँ पे लिखा है तो इस आर की वैल्यू 0.5 है और टी की वैल्यू यहाँ पे दी गई है चार वर्ष, टी की वैल्यू दी गई है चार वर्ष, फोर इयर्स, राइट। और N zero E R T, E की वैल्यू भी आपको दी गई है, ई की वैल्यू दी गई है टू पॉइंट सेवन टू। अब इसे आप इस फॉर्मूला में पुट कर लीजिए तो आपका आंसर भी यहाँ पे बन जाएगा। किस तरह से बनेगा, तो 500, क्योंकि एन जीरो की वैल्यू है ये 500, और multiply by E R T, तो ई की वैल्यू है two point seven two, two point seven two और आर टी, तो आर यहाँ पे 0.5 है, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए टी से, टी की वैल्यू दी गई है चार ईयर, मतलब फोर ईयर, तो फोर मैंने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। अब इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए और आफ्टर कैलकुलेशन आपका क्या आंसर आता है। पहला दिया हुआ है सेवन थ्री नाइन, दूसरा दिया हुआ है थ्री सिक्स नाइन नाइन और थर्ड ऑप्शन दिया है two zero one two and fourth दिया हुआ है वन थ्री सिक्स नाइन। तो यहाँ पर कैलकुलेशन के बाद में जो हमारा आंसर आएगा वो है three six nine nine, second answer. Next question twenty seven, बहुत सी मछलियां बहुत कम तापमान पर अंटार्कटिका क्षेत्र में सक्रिय रहती है। पहला है कैपेरोनिन्स से, प्रोलीन से, एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन से। तो बहुत सी मछलियां कम तापमान पर अंटार्कटिका क्षेत्र में सक्रिय रहती है। अंटार्कटिका क्षेत्र में मतलब बिल्कुल बॉटम में, जहां पर टेम्परेचर बिल्कुल कम है, तो वो किस तरह से सरवाइव कर पाती हैं, तो उनके पास में होता है एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन, जिसकी वजह से उनके बॉडी के जो एंजाइम्स होते हैं उन एंजाइम्स के चारों तरफ एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन्स कोटिंग कर लेते हैं और उस तरह वहां पर उनके एंजाइम ठीक तरह से कार्य कर पाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि एंजाइम प्रभावित होते हैं तापमान से, प्रोटीन से। तो जब बहुत माइनस में आपका आपका टेम्परेचर है, बिल्कुल अंटार्कटिका का क्षेत्र है जहां पर टेम्परेचर बहुत ही कम है और इतने कम टेम्परेचर पे जो मछली रह रही है तो वो किस तरह से अपने आप को सरवाइव कर पा रही है with help of anti freezing proteins. ठीक, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट है जनसंख्या की वृद्धि दर क्या होगी जब वहन क्षमता कैरिंग कैपेसिटी जनसंख्या आकार के बराबर हो। जब कैरिंग कैपेसिटी जनसंख्या के आकार के बराबर हो तो इसकी जनसंख्या की वृद्धि दर लगभग शून्य दर होगी या निम्न वृद्धि दर होगी या शून्य वृद्धि दर होगी या वृद्धि दर अप्रभावित रहेगी। तो इसका आंसर आ जाएगा आपके थर्ड, शून्य वृद्धि दर।
यहाँ पे आपको ग्राफ दिया गया है और इस ग्राफ में टाइम के रिस्पेक्ट में पॉपुलेशन बताई गई है। जैसे जैसे टाइम यहाँ पे बढ़ रहा है वैसे वैसे पॉपुलेशन भी बढ़ रही है। तो A B C D E क्या है? ए यहाँ पे आप देख रहे हो स्टार्टिंग की फेज है, तो स्टार्टिंग में ए यहाँ पर जैसे लैग है, लॉग फेज है, इस तरह से ये आपको बताना है। यहाँ हिंदी में दिया है बी मंदन अवस्था है, ए लैग फेज है, तो ये गलत है। बी यहाँ पे त्वरण अवस्था है और ई यहाँ पर एसिम्टोमेटिक फेज है, तो ये बिल्कुल सही है। अगर मैं ए की बात करूं तो ये लैग है, बी यहाँ पर त्वरण अवस्था है और सी यहाँ पर ये ऊपर की तरफ जाना एक्सेलरेट कर चुका है और ई यहाँ पर एसिम्टोमेट फेज है। बी लिखा हुआ है चरघातांकी अवस्था है, ई स्थिर अवस्था है और डी के लिए लिखा हुआ है कि त्वरण अवस्था है और बी के लिए मंदन अवस्था है। तो हमारा आंसर आ जाएगा सेकंड। नाउ अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ये भी आपका ग्राफ दिया है, एनसीईआरटी का ग्राफ है, direct flow of river sewage discharge और कॉन्सेंट्रेशन दी गई है। तो नीचे दिए गए ग्राफ नदी की कुछ विशेषताओं पर वाहित मल विसर्जन के प्रभाव को दर्शाता है। ए व बी के अनुसार सही विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, तो स्टेटमेंट पढ़ेंगे फिर उसके बेसिस पर हम यहाँ पे आंसर देने वाले हैं। शीर्ष ए में, ए में यहाँ पे ये ए दिया हुआ है, ए, और यहाँ पे बी दिया है, ठीक। और ए में बीओडी की तीव्र बढ़ोतरी है और स्वच्छ जलीय जीवों का अदृश्य होना। जब बीओडी बढ़ेगा तो इसका मतलब वाटर ज्यादा पॉल्यूटेड है। बीओडी अगर बढ़ रहा है तो वाटर पॉल्यूटेड है और उसकी वजह से उस जलीय क्षेत्र में रहने वाले जीव जंतु लगातार कम होते जाएंगे क्योंकि उनकी मृत्यु हो जाएगी। और शीर्ष बी घुलित ऑक्सीजन में वृद्धि और स्वच्छ जलीय जीवों का पुनः प्रकटन है। तो बी यहाँ पे बताया गया है, बी पहले ये कंडीशन थी कि ये बी यहाँ पे था और बी यहाँ से वापस यहाँ पे आ गया, तो बी मतलब घुलित ऑक्सीजन में वृद्धि हुई है और जलीय जंतु वापस आ गए। ए का मतलब कि बीओडी यहाँ पे, अगर यहाँ पर ऑक्सीजन ज्यादा हो गई तो ये सिंपल सी बात है कि बीओडी यहाँ पे कम हो जाएगा। अगर यहाँ पे बीओडी ज्यादा है तो इसका सिंपल सा मतलब है कि ऑक्सीजन की वैल्यू यहाँ पे कम है। ए घुलित ऑक्सीजन में वृद्धि, स्वच्छ जलीय जीवों का पुनः प्रकटन, और बी घुलित ऑक्सीजन में तीव्र पतन और स्वच्छ जलीय जीवों की वृद्धि। ये तो स्टेटमेंट ही गलत है। बी लिखा हुआ है शीर्ष ए में बीओडी में तीव्र बढ़ोतरी, स्वच्छ जलीय जीवों का प्रकटन और शीर्ष बी में घुलित ऑक्सीजन में वृद्धि और स्वच्छ जलीय जीवों का अदृश्य होना। फोर्थ ऑप्शन दिया है शीर्ष ए में अवायवीय जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि और स्वच्छ जलीय जीवों का अदृश्य होना।
बी दिया है घुलित ऑक्सीजन में पतन और स्वच्छ जलीय जीवों का पुनः प्रकटन। तो देखिए यहाँ पे जो सारे स्टेटमेंट है ये गलत तरह से मैच किए गए हैं। सही मैच पहला मैच है तो इसीलिए आंसर आपका आ जाएगा फर्स्ट। ठीक, अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न कथनों में से कौन सा सुपोषण के संदर्भ में सही है? सुपोषण एक झील प्राकृतिक काल प्रभावन है जो उसके जल में पोषण संपन्नता द्वारा होता है। मानव क्रियाकलापों से उत्पन्न प्रदूषक जैसे कि औद्योगिक और घरेलू बहिस्राव एक झील के काल प्रभावन प्रक्रिया को मूल रूप से बढ़ा देते हैं। सुपोषण के लिए उत्तरदायी पोषक पुष्टिकारक नाइट्रेट व डीडीटी होते हैं। डी दिया हुआ है ये फॉस्फेट और नाइट्रेट की नाइट्रेट शैवाल की वृद्धि को तेज करते हैं जो ऑक्सीजन का उपयोग करती है और जल को अनाक्सीकृत करती है, जिसके फलस्वरूप मछली और दूसरे जलीय जंतु मारे जाते हैं। तो इनमें से बताना है कि सुपोषण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। तो देखिए यहाँ पर ए स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ए स्टेटमेंट ये बिल्कुल सही है, बी स्टेटमेंट भी सही है, लेकिन सी स्टेटमेंट में लिखा हुआ है कि सुपोषण के लिए उत्तरदायी होता है पादप पोषक या पुष्टिकारक नाइट्रेट और डीडीटी, तो ये गलत है, सिर्फ यहाँ पे न्यूट्रिएंट ही होते हैं। और फिर ये स्टेटमेंट भी यहाँ सही दिया गया है। तो ए बी और डी, ए बी डी, यहाँ पे ए बी है, यहाँ पे सी डी है, तो आंसर आ जाएगा आपके ए बी डी, ये सही मैच है। निम्न में से कितने कथन सत्य नहीं है? पानी में भारी धातुओं की वृद्धि होने से झील की प्राकृतिक कालवयता प्रभावित होती है। तो भारी धातुओं की नहीं होती, न्यूट्रिएंट की वृद्धि होने की वजह से। जब पानी के अंदर न्यूट्रिएंट पदार्थों की, है ना, न्यूट्रिएंट एनरिचमेंट हो जाता है, उसकी वजह से उसकी एजिंग होती है। सी एच फोर हरित गृह प्रभाव का मुख्य कारण है, सत्य नहीं है, ये आपको बताना है। क्षोभ मंडल में ओजोन मानव स्वास्थ्य के लिए नुकसानदेह होता है, तो ये आपका सत्य है। ओजोन की मोटाई डेसिबल में इकाई में मापी जाती है, जबकि ओजोन की मोटाई को हम डॉप्सन में मापते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो इनमें से कितने कथन सत्य नहीं है? तीन कथन ये बिल्कुल सत्य नहीं है, ये भी सत्य नहीं है, ये भी सत्य नहीं है, बाकी ये सी वाला स्टेटमेंट सही है, तो आंसर आ जाएगा आपके तीन कथन यहाँ पे सत्य नहीं है। निम्न में से कितने कथन सत्य हैं अब ये आपको बताना है। तो क्वेश्चंस को रीड करते हैं फिर उसके बाद में बताएंगे। पहला दिया है समुद्र का जैव भार का पिरामिड सामान्यतः उल्टा होता है, तो सही है। ऊर्जा के स्तूप कभी उल्टे नहीं होते, ये भी बिल्कुल सही है कि ऊर्जा के पिरामिड हमेशा ही स्ट्रेट होते हैं। स्थलीय परितंत्र में ऊर्जा का स्थानांतरण मुख्य रूप से चारण खाद्य श्रृंखला के द्वारा होता है। देखो चारण खाद्य श्रृंखला जिसे हम कहते हैं ग्रेजिंग फूड चेन, शॉर्ट में कहते हैं ग्रेजिंग फूड चेन, और फूड चेन दो टाइप की होती है, एक होती है ग्रेजिंग फूड चेन और एक होती है डिट्राइटस फूड चेन। दो प्रकार की फूड चेन आपने पढ़ी है, ग्रेजिंग फूड चेन और डिट्राइटस फूड चेन। इसमें लिखा हुआ है कि स्थलीय परितंत्र में ऊर्जा का स्थानांतरण मुख्यतः किसके द्वारा होता है? तो स्थलीय परितंत्र के अंदर ऊर्जा का जो मुख्य रूप से स्थानांतरण होता है वो डीएफसी के द्वारा होता है, डिट्राइटस फूड चेन के द्वारा होता है। ठीक है, डिट्राइटस फूड चेन की मुख्य भूमिका होती है स्थलीय परितंत्र में ऊर्जा के स्थानांतरण के लिए। और अगर मैं जलीय इकोसिस्टम की बात करूं तो वहां पे जीएफसी का रोल होता है, तो इसीलिए ये स्टेटमेंट गलत है। संख्या के पिरामिड खड़ी अवस्था को दर्शाते हैं, बल्कि गलत है। संख्या के पिरामिड पॉपुलेशन को बताते हैं, एबुडेंस को बताते हैं, बायोटिक पोटेंशियल को बताते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। <clears throat> तो दो स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, एक तो ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट सही है, बाकी ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो आंसर आ जाएगा आपके सेकंड। क्वेश्चन नंबर 34, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा एक उपभोक्ता के प्रकार के अनुसार उपयुक्त छह सजीवों का समूह बनाता है? प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता में आपके पक्षी और भेड़िया है जो कि गलत है, ये प्राथमिक उपभोक्ता नहीं है। मनुष्य शेर ये भी नहीं है। ग्रास हॉपर और गाय और जंतु प्लवक और ग्रास हॉपर। तो इनमें से आप द्वितीयक भी देखेंगे फिर उसके बाद आंसर देंगे। द्वितीयक में लिखा हुआ है, अब ये तो आपका है ही नहीं। द्वितीयक में देखो मछली भेड़िया और इसमें लिखा है मछली शेर, तो शेर आ गया तो इसलिए गलत है ये। सी में है मनुष्य शेर और पक्षी गाय, इसलिए ये भी गलत है, तो आपका सही आंसर आ जाएगा थर्ड। निम्नलिखित में से कौन सा वन पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है? ये तो बहुत ही आसान सा है, पृथ्वी के फेफड़े किसे कहा जाता है? अमेजन को। पृथ्वी की कुल ऑक्सीजन में कितना प्रतिशत योगदान है? 20% योगदान है, तो इसमें आ जाएगा आपके सेकंड। अमेजन फॉरेस्ट को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है, 20% इसका योगदान है। आगे चलेंगे। जलरंभी और शुष्कतारंभी इन दोनों अनुक्रमण में अंततः कैसी दशाएं विकसित होती हैं? या तो बहुत शुष्क और या तो बहुत जलीय, अत्यधिक जलीय दशाएं और मध्यम जल दशाएं और अत्यधिक शुष्क दशाएं। तो जलरंभी और शुष्कता रंभी इन दोनों अनुक्रम में कौन सी दशाएं विकसित होती हैं? चाहे कोई सा भी सक्सेशन हो, चाहे जल से स्टार्ट हो, चाहे डेजर्ट से स्टार्ट हो, खत्म कहाँ पे होगा? मीजोफाइट्स पे होगा। तो मध्यम जल दशाएं यहाँ पे होती हैं। <clears throat> सहोपकारिता के लिए मैच करना है, परजीविता के लिए, सहभोजिता के लिए, प्रतिजीविता के लिए। तो सहोपकारिता इसमें लिखा हुआ है, तालिका से मैच करेंगे फिर बताएंगे। एक प्रकार का संबंध जिसमें एक जीव को लाभ है तथा दूसरा अप्रभावित है, इसे हम क्या कहते हैं? तो जिसमें एक जीव को लाभ है और दूसरे को, दूसरा इससे अप्रभावित है, तो इसे हम सहभोजिता कहते हैं, ठीक है ना, जिसमें एक को तो एक जीव को लाभ है और दूसरा इससे अप्रभावित है, इसे हम क्या कहेंगे? तो इसे हम कहेंगे सहप्रभावित, सहभोजिता, सहभोजिता। एक जीव को नुकसान तथा दूसरा अप्रभावित है, एक जीव को नुकसान और दूसरा अप्रभावित है, मतलब माइनस और जीरो प्रकार का। तो ये किसके अंदर आ जाएगा? ये आ जाएगा आपके प्रतिजीविता के अंदर, एंटीबायोसिस। दोनों जीवों को लाभ है तो सहोपकारिता है, ए में थर्ड। एक जीव को लाभ दूसरे को हानि तो परजीविता, बी में फोर्थ। मैच कर लें, बी में फोर्थ, बी में फोर्थ, बी में फोर्थ और यहाँ पे थर्ड है तो गलत है। इनमें से देखना है, डी में सेकंड, डी में सेकंड, सी में फर्स्ट, सी में सेकंड, सी में थर्ड। तो आपका आंसर यहाँ पे बन रहा है फर्स्ट। <clears throat> आगे चलें क्वेश्चंस में 38, समष्टि पारस्परिक संबंध इंटरएक्शन से संबंधित ए और डी को पढ़ें और फिर आपको यहाँ पे आंसर देना है। ह्यूमन लीवर फ्लूक मानव यकृत प्रणाम को अपना जीवन पूरा करने के लिए दो पोषकों की आवश्यकता होती है। और सेकंड है कस्कुटा पादप का परजीवी है जिसके जिसने विकास के दौरान अपना क्लोरोफिल खो दिया। सी है मादा एनाफिलिस मच्छर एक परजीवी नहीं मानी जाती। डी है आंतरिक परजीवियों में रूपात्मक और शारीरिक लक्षण बहुत ज्यादा जटिल होते हैं। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है ये हमको बताना है। असत्य कथन के बारे में बताना है। तो इसमें पहला ए लीवर फ्लूक को दो होस्ट की रिक्वायरमेंट होती है, डाइजेनिक होता है, तो ये बिल्कुल सही है। कस्कुटा पादप परजीवी है जिसके विकास के दौरान क्लोरोफिल खो देता है, तो ये भी सही है। मादा एनाफिलिस मच्छर एक परजीवी नहीं मानी जाती, दो परजीवी होते हैं मादा एनाफिलिस के। आंतरिक परजीवियों के रूपात्मक रूपात्मक और शारीरिक लक्षण बहुत जटिल होते हैं। तो जो आंतरिक परजीवी होते हैं, आपको पता है परजीवी की जो बॉडी होती है स्ट्रक्चर वो काफी सरल प्रकार की होती है, ना कि जटिल प्रकार की, तो इसलिए ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। 38 में आपके केवल डी स्टेटमेंट गलत होगा।
अब यहाँ पे आपको दिया गया है, ये एनसीईआरटी का फास्फोरस चक्र है, इसका, इसके, इस पर बेस्ड पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। बी क्या है और सी क्या है ये बताना है, ठीक है। तो बी यहाँ पर उपभोक्ता है, ये सबको पता है, बी यहाँ पे उपभोक्ता है, सी यहाँ पे लिटर फॉल है और ए यहाँ पर अपघटन है। ए अपघटन है, अपरदन है, तो यहाँ पे ए अपघटन की प्रक्रिया होगी, यहाँ पे लिटर फॉल होगा और ये उपभोक्ता है, तो आंसर आ जाएगा आपके फर्स्ट। जातीय विभिन्नता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? बायोडाइवर्सिटी के बारे में बताना है, स्पीशीज डाइवर्सिटी के बारे में बताना है। तो स्पीशीज डाइवर्सिटी को लेके कौन सा स्टेटमेंट सही है, आ, गलत है ये बताना है या सही है बताना है? ठीक है, सही है ये बताना है। जाति विविधता समष्टि का संरचनात्मक गुणधर्म है। सेकंड है, उच्च अक्षांश वाले क्षेत्र में जाति विविधता कम होती है। <clears throat> देखिए आपने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा बायोडाइवर्सिटी को लेकर, अगर हम बात करें एम्फीबियंस की तो वेस्टर्न घाट में ज्यादा डाइवर्सिटी होती है कंपेयर टू ईस्टर्न घाट। उसी तरह से अगर लैटिट्यूड एल्टीट्यूड की बात करें तो जिस तरह से इक्वेटर की बात करते हैं तो इक्वेटर पे ज्यादा डाइवर्सिटी होती है, और जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाते हैं लैटिट्यूड एल्टीट्यूड में आपने पढ़ा होगा, जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाएंगे वैसे वैसे बायोडाइवर्सिटी में कमी आएगी। तो उच्च अक्षांश वाले क्षेत्र में जाति विविधता कम होती है, ये बिल्कुल सही बात है। और जैसे जैसे तुंगता बढ़ती है जाति विविधता घटती है, ना कि बढ़ती है। यहाँ पे लिखा हुआ है बढ़ती है। फोर्थ है, जाति विविधता परितंत्र का कार्यात्मक गुणधर्म है। तो ये, क्योंकि ये स्टेटमेंट भी अधूरा है, ये स्टेटमेंट भी अधूरा है और पूछा गया है कि कौन सा कथन सही है, तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। स्थिर वैद्युत अवक्षेपण के लिए निम्न में से आवश्यक नहीं है। ये यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताना है कि इनमें से कौन सा आवश्यक नहीं है आ, स्थिर वैद्युत अवक्षेपण के लिए, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर के लिए, कम वायु वेग, चूना पानी का स्प्रे, डिस्चार्ज कोरोना और अवक्षेपित प्लेट। क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक है तो अवक्षेपित प्लेट भी चाहिए, डिस्चार्ज कोरोना भी चाहिए, चूना के पानी का स्प्रे भी चाहिए, लेकिन वायु वेग से यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं है, तो इसमें आ जाएगा आपके पहला, मतलब एक स्टेटमेंट यहाँ पे ये नहीं चाहिए। घरेलू अवक्षेपित में कोलाइडी पदार्थ में सम्मिलित होंगे बालू, बालू गाद, चिकनी मिट्टी, ठीक है, और मल पदार्थ, मल पदार्थ, जीवाणु, रक्त, वस्त्र और कागज के रेशे, और पोषक पदार्थ जैसे कि नाइट्रेट, अमोनिया और सोडियम और उपरोक्त सभी। तो घरेलू अपशिष्ट में होते हैं मल पदार्थ, जीवाणु, वस्त्र और कागज के रेशे।
खाद्य श्रृंखला में कितनी प्रतिशत ऊर्जा उच्च पोषक स्तर पर स्थानांतरित होती है? दस स्तर पर। लिंडमैन का जो एनर्जी का फ्लो हमने पढ़ा है कि हर स्तर पर केवल दस प्रतिशत ऊर्जा का ही स्थानांतरण होता है। नेक्स्ट चलेंगे, उत्प्रेरक परिवर्तक स्वचालित वाहनों में लगे होते हैं जो विषैली गैसों के उत्सर्जन को कम करते हैं। कीमती धातुओं के नाम है प्लेटिनम, पैलेडियम, रोडियम और प्लम। तो इनमें से कौन सी मेटल्स हैं जो कि जरूरी होती है स्वचालित वाहनों के लिए? तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा, एक तो प्लेटिनम है और दूसरा पैलेडियम है और तीसरा है रोडियम। प्लम्बम नहीं होता है, प्लेटिनम, पैलेडियम और रोडियम, ये तीनों ही आपके विषैली गैसों के उत्सर्जन को कम करती हैं। नेक्स्ट, खाली स्थान की पूर्ति करिए। जैविक स्तर पर पारिस्थितिकी मूल रूप से आ, ए पारिस्थितिकी है और यह सजीवों को उनके वातावरण के संदर्भ में अनुकूल बनाती है। आवास के भौतिक रासायनिक घटक क्या हैं? हमारे राष्ट्रीय उद्यान और जैव मंडल के क्षेत्र में गणना प्राय पग चिन्हों, ये इसका आंसर अपन दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो किसके द्वारा हमारे राष्ट्रीय उद्यानों में जैव मंडल क्षेत्र में बाघ के पग चिन्ह के आधार पे होता है, बाघ के पग चिन्ह के आधार पर और उनकी मल गटिकाओं के आधार पर उनकी गणना की जाती है जनसंख्या की, तो इसमें तो बाघ आ जाएगा। और यहाँ पे जैविक, तो फिर इसका जैविक आ जाएगा इसमें ए बी में। आवास के भौतिक रासायनिक घटक, भौतिक रासायनिक घटक अजैविक घटक हैं, तो इसमें फोर्थ आपके आंसर आएगा। यहाँ पे हमारा आंसर फोर्थ। यहाँ पे ग्राफ दिए गए हैं, तीन जातियों को अलग-अलग स्थानों में रखा गया है, इनमें से किन किस जाति को सबसे ज्यादा सफल कहा गया है? देख सकते हैं आप, राजस्थान, कश्मीर, चेन्नई और शरीर का तापमान। तो इनमें से कौन सी जगह की जाति और कौन सी जाति ए बी सी, इनमें से कौन सी जाति जाति ज्यादा स्थायी प्रकार की होगी? ए में आप देख रहे हो यहाँ पर ए वाली जो जाति है ये यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर ये है, मतलब ये कांस्टेंट है एक तरह से, ना तो बढ़ रही है ना घट रही है। बी में हम देखते हैं तो बी में यहाँ पे जाति ज्यादा है, यहाँ पे कम है, यहाँ पे ज्यादा है। सी में देखें तो यहाँ पे कम है, यहाँ पे उससे भी कम है, यहाँ पे ज्यादा है। और ए वाली जाति कांस्टेंट है, तो जहां पे जाति निरंतर कांस्टेंट है उसका स्थायित्व अधिक होता है।
तो पूछा गया है सबसे ज्यादा सफल किसे कह सकते हैं, तो ये ए वाली जाति यहाँ पे सबसे ज्यादा सफल है, क्योंकि ये किसी भी जगह पे इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, इसके तापमान का प्रभाव नहीं पड़ रहा है, क्योंकि राजस्थान का एग्जाम्पल दिया है तो वहां पे टेम्परेचर ज्यादा होता है, कश्मीर जहाँ पे टेम्परेचर कम होता है, चेन्नई जहाँ पे ह्यूमिडिटी काफी ज्यादा होती है। तो ऐसी जाति जो कि सभी प्रकार के मौसमी वातावरण में, सभी प्रकार के मौसम में एक ही प्रकार से वो अपने आप रिस्पॉन्स कर रही है, ठीक है, उसके अंदर कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है, तो वो सबसे स्थायी प्रकार की जाति होगी और सक्सेसफुल भी होगी। निम्न में से कितने विश्वव्यापी उष्णता से संबंधित हैं? थ्री माइल आइलैंड दुर्घटना, अल नीनो प्रभाव, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, त्वचा कैंसर, मोतियाबिंद, क्योटो प्रोटोकॉल। तो विश्वव्यापी उष्णता के लिए यहाँ पे क्या क्या होंगे? थ्री माइल आइलैंड दुर्घटना ये नहीं होगा, अल नीनो प्रभाव और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और त्वचा कैंसर, मोतियाबिंद, तो क्योटो प्रोटोकॉल। तो इसके लिए क्योटो प्रोटोकॉल आएगा आपके और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, तो इसमें आंसर आ जाएगा आपके दो। समान आयतन के पानी के चार नमूने नीचे दर्शाए गए हैं और इनमें से ई कोलाई की संख्या को भी दिखाया गया है। एक ए बी सी डी बीकर है, बीकर है। ए में एक बिलियन ई कोलाई है, बी में तीन बिलियन है और सी में पांच बिलियन है और इसमें तो बीओडी सबसे अधिक कहाँ पे होगा? जहाँ पे ज्यादा ई कोलाई होगा वहां पे ज्यादा बीओडी होगा, है ना, या फिर जहाँ पे कम ई कोलाई है वहां पे बीओडी ज्यादा है। तो पानी के किस नमूने का बीओडी अधिक है? जहां पे एक बिलियन ई कोलाई है, जहां पे तीन है, यहाँ पांच है, यहाँ पे दस है। बीओडी किसका अधिक होगा? ठीक है, तो एक बार फिर पढ़ेंगे। समान आयतन के पानी के चार नमूने दर्शाए गए, इनमें से ई कोलाई की संख्या को दिखाया गया है। इसमें दिखाया गया है एक बिलियन ई कोलाई है। आपको ये भी पता है कि ई कोलाई कहाँ पे ज्यादा होगा, क्योंकि ई कोलाई हमारे ह्यूमन इंटेस्टाइन में पाया जाता है। तो जहां पे ई कोलाई की मात्रा ज्यादा है, इसका मतलब कि उसके अंदर वाहित मल पदार्थ भी ज्यादा है, सीवेज भी ज्यादा है। ठीक है, तो ऐसा पानी ज्यादा दूषित है। तो निम्न में से बीओडी सबसे अधिक किस में होगा? ए में, बी में, सी में और डी में। तो ए एक एक बिलियन ई कोलाई है और तीन बिलियन ई कोलाई है, ई कोलाई पांच बिलियन है और ई कोलाई दस बिलियन है। तो ई कोलाई की मानव बीओडी अधिक मतलब बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड यहाँ पे सबसे ज्यादा कहाँ पे होगा?
तो फर्स्ट वाले में होगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हो कि वन बिलियन इको इकोलाई है और इसमें जितना ज़्यादा ई कोलाई की मात्रा कम है, किसकी तुलना में? इन सब की तुलना में, इन सब की तुलना में ई कोलाई की मात्रा यहाँ पे कम है। तो मतलब इसमें बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड यहाँ पर ज़्यादा है, ऑक्सीजन की डिमांड यहाँ पे ज़्यादा हो रही है। जितना ज़्यादा ऑक्सीजन की डिमांड है मतलब उसमें अपघटन बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है, ठीक है, और जल्दी यहाँ पे बायोडिग्रेडेशन की प्रोसेस हो रही है, तो इसीलिए आंसर आ जाएगा आपके फर्स्ट। सिग्मॉइड वृद्धि वक्र दर्शाया जा सकता है D N by D T बराबर R N plus N minus K upon N, और D N by D T बराबर R N one minus N upon K से, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, सिग्मॉइड वृद्धि कर्व इससे दर्शाया जाएगा। स्टील, अब आपको मैच करना है यहाँ पे स्टीलर की समुद्री गाय, यात्री कबूतर, थाइलोसिन, क्वागा, डेडो, डोडो, तो ये कहाँ के हैं? तो ए है स्टीलर की समुद्री गाय, ये रूस की है, स्टीलर की समुद्री गाय ये रूस से संबंधित है। और फिर आता है आपके यात्री कबूतर, ये संबंधित है अमेरिका से। थाइलेसिन, थाइलेसिन किससे संबंधित है? ये आपके ऑस्ट्रेलिया से संबंधित है। अच्छा, डोडो की बात कर लेते हैं, डोडो ये कहाँ से है? ये है आपके मॉरिशस से। तो मैच करते हैं अभी, ई में तो आपके फर्स्ट आ रहा है, ई में फर्स्ट, डी में आ रहा है आपके क्वा, डी में क्वागा, क्वागा है ऑस्ट्रेलिया या फिर अफ्रीका, क्वागा है आपके अफ्रीका से, इसमें थर्ड आएगा, सी में सेकंड और बी में फोर फिफ्थ और ए में फोर्थ, तो मैच हो रहा है सेकंड वाला। तो ये आपके 50 क्वेश्चंस थे ecology से आपने देखे, और सारे क्वेश्चंस आप एक बार जरूर देखिए, इन क्वेश्चंस को सॉल्व करिए, जहाँ पे आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं वहीं पे आप आंसर भी लिख लीजिए, तो आपकी एक तरह से थ्योरी भी इस तरह से तैयार होती जाएगी। ऐसे टॉपिक्स कई बार ऐसा होता है स्टूडेंट्स के साथ में कि उनको जब भी उन्होंने थियोरी पढ़ी तो उनको लगता है एक महीने बाद या पंद्रह दिन बाद कि मैं भूल गया हूँ, फिर वो उसको दोबारा रिवाइज करते हैं। फिर महीने भर बाद उनको लगता है कि फिर मैं थियोरी को कहीं ना कहीं से भूल गया हूँ, तो फिर उसको दोबारा रिवाइज करते हैं। इससे बेटर है कि आप क्वेश्चन सॉल्व करिए दोबारा रिवाइज करने से, क्योंकि अगर बार बार कई बार हम रिवीजन भी करते हैं तो इससे एक सेचुरेशन भी माइंड में डेवलप होता है और कई बार ऐसा लैक ऑफ इंटरेस्ट भी आ जाता है सब्जेक्ट को लेकर। तो इसीलिए बेटर है कि आप बार बार रिवीजन करने की जगह आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए। जहाँ पे आपको लग रहा है कि मेरा ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है तो वहीं पर आप क्वेश्चन की थियोरी लिख लीजिए। जैसे आपको एक टॉपिक दिया है या फिर मैंने आपको अभी कई सारे क्वेश्चन सॉल्व करवाए हैं इंटरेक्शन से लेकर, तो इंटरेक्शन में आपको कंपटीशन है, प्रतिजीविता है, सहभोजिता है, ये टॉपिक्स आते हैं। तो क्वेश्चन के सामने ही आप टॉपिक के बारे में लिख लें, तो इससे आपका क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया और आपका टॉपिक भी सॉल्व हो गया। स्टूडेंट्स के साथ में ये भी होता है कि जब वो क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तो क्वेश्चन को अच्छे से पहचान जाते हैं। जैसे उनके सामने क्वेश्चन आता है क्वेश्चन का आंसर उनको आता है, लेकिन फिर क्वेश्चन का आंसर तो आता है लेकिन क्या उससे रिलेटेड सारे पॉइंट उनके क्लियर हैं, तो वो क्लियर भी करना जरूरी है। तो इसीलिए क्वेश्चन प्रैक्टिस जब आप करें तो एक स्टूडेंट्स की मेंटेलिटी होती है कि जब क्वेश्चन प्रैक्टिस उनकी होती है तो वो क्वेश्चंस ही उनको याद हो जाते हैं, लेकिन याद होने के साथ साथ उसी क्वेश्चन के साथ साथ उस क्वेश्चन से और टॉपिक से रिलेटेड थियोरी भी आप वहीं पे राइट डाउन कर लें, ठीक है। और एक अपनी कॉपी बनाइए जहां पे आपको लगता है कि ये क्वेश्चन इजी है, इसकी थियोरी मेरे को आती है, तो उसको आप वहीं पर लेफ्ट कर दो। ऐसा क्वेश्चन जहां पे आप अटक रहे हो, जहां ऐसा क्वेश्चन जो आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन मेरे से सॉल्व नहीं हो रहा है, तो उस क्वेश्चन को एक कॉपी में लिख लीजिए और एक कॉपी ऐसी बनाइए जो कि आपके उन क्वेश्चंस की हो जो क्वेश्चंस आपको नहीं आए। ऐसे क्वेश्चंस जो कि आपके इंस्टीट्यूट के जो, जो भी एग्जाम हुए हैं उनमें वो क्वेश्चंस आपके क्लियर नहीं हुए हैं, या यहाँ पर जो आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस करी है उसमें आपको कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आया है, तो उसकी एक पूरी लिस्ट बना लीजिए, ठीक है, और उसको आप अपने एक अलग से कॉपी बना के उसमें नोट करिए। तो इतना सा ही आज हम करेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.